घने मुलायम काले बाल हर किसी को पसंद होते हैं और हर कोई यही चाहता है कि हमारे बाल काले घने लंबे सिल्की शाइनी हो जाएं, बालों में चमक आ जाए, बालों में जान आ जाए। तो दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं अपने सफ़ेद बालों को काला घना लंबा सिल्की शाइनी बनाना चाहते हैं तो मात्र इस नुस्खे का इस्तेमाल कर लीजिए। आप देखना आपके जो बाल हैं नेचुरल तरीके से काले होंगे, घने भी होंगे, साथ ही साथ सिल्की शाइनी होंगे। आजकल सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि जिसे देखो उसे बाल सफ़ेद उसकी हो रही है, चाहे फिर वो कम उम्र के लोग हों, ठीक है ना। तो मात्र इसका इस्तेमाल करिए और नेचुरल तरीके से आप अपने बालों की हर एक समस्या को ख़त्म करिए और साथ ही साथ नेचुरल तरीके से बालों को काला घना लंबा सिल्की शाइनी बनाइए। तो नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा अदरक। अदरक का हमें निकालना है छिलका, धो करके छिलका निकाल दीजिए और उसके बाद में मैं आपको बताऊंगी क्या करना है। अदरक का आपको छिलका निकाल करके इसको आपको ग्रेट कर लेना है, यानी कि कद्दूकस कर लेना है। दोस्तों, अदरक में भरपूर मात्रा में जिंक होता है, ठीक है। ये जिंक क्या करता है, हमारे बालों को काला बनाने में, घना बनाने में बहुत तेज़ी से मदद करता है। साथ ही साथ बालों में लगा इन्फेक्शन, यानी कि हर तरीके के इन्फेक्शन से ये बचाता है। जो धूल मिट्टी गंदगी की वजह से इन्फेक्शन हो जाता है उससे ये हमें बचाता है। तो हमें क्या करना है, अदरक को ग्रेट करके और हम भगोने में करीबन एक छोटा कप पानी लेंगे और उसमें हम अदरक को डाल देंगे, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, दो मिनट के लिए पका लेना है। जब ये पानी आधा कप रह जाए तो उसके बाद में इस पानी को हमें गैस से उतार लेना है। थोड़ा धीमी आंच पे पकाइएगा ताकि अदरक का सारा अर्क हमें इस पानी में मिल सके। दोस्तों, एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, इसको वीडियो को पसंद अगर आ रहा हो तो लाइक कर देना और दोस्तों मैं शेयर कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो अदरक का पानी है बनकर के तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे दूसरी सामग्री हमें लेना है दोस्तों लौंग। लौंग क्या करता है, हमारे बालों को काला भी बनाता है, घना भी बनाता है, सिल्की शाइनी बनाता है और साथ ही साथ ये लौंग हमारे बालों को हर तरीके के इन्फेक्शन से बचाता है, बालों में चमक लाता है, जान लाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लौंग ले लिए हैं, पाँच से छः लौंग ले लिए हैं और इनको मैं कूट रही हूँ, यानी कि हमें चाहिए यहाँ पर लौंग का पाउडर। तो आप चाहो तो घर में ही इसका पाउडर बना लीजिए, अदरवाइज अगर आप मार्केट से लेंगे तो उसमें होता है मिलावट। तो आप घर पे बनाइए अगर जल्दी फ़ायदा लेना है तो। अब यहाँ पे मैंने लौंग का जो पाउडर बनाया था उसको रख दिया है। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने अदरक का जो पानी था उसको मैंने गरम-गरम छान लिया है। गरम-गरम ही आपको छानना है। अब गरम-गरम अदरक के पानी में आपको डाल देना है लौंग।
दोस्तों, जो भी सामग्री हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सारी सामग्री मिल करके आपके बालों को स्वस्थ बनाएगा, मजबूत बनाएगा, साथ ही साथ घना काला लंबा सिल्की शाइनी भी बनाएगा। दो मुँह बाल हैं तो उनको भी सही करेगा, रूखे सूखे बेजान बाल होंगे तो उनमें जान लाएगा। इस्तेमाल करिए, फिर विश्वास करिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लौंग डाल दिया है। अब आप देख सकते हैं जैसे जैसे लौंग इसमें घुल रहा है और इसका कलर चेंज होता जा रहा है, यही कलर आपके बालों को काला बनाएगा। ये दोस्तों होम मेड डाई आपकी बनकर के तैयार हो रही है। इसको बच्चे, बड़े, बूढ़े, जवान सभी लोग लगा सकते हैं। बच्चे मैंने इसलिए बोला कि कम उम्र के लोग, यानी कि मैंने देखा है कि बारह बारह साल के, ग्यारह ग्यारह साल के बच्चों तक के दो चार बाल सफ़ेद हो जाते हैं। क्यों? पानी की वजह से, पानी बदल जाता है या फिर खाने पीने का सिस्टम बदल जाता है, तो इसलिए कोई भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ पे अगली सामग्री आपको डालना है क्या, इसको ठंडा करने के बाद में, ठीक है, अदरक के पानी को ठंडा करने के बाद में आपको इसमें डालना है एलोवेरा जेल। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एलोवेरा जेल सफ़ेद वाला लिया है। आपके पास में ग्रीन वाला है तो ग्रीन वाला भी, यानी कि हरा वाला है तो वो भी ले सकते हो, और अगर आपके पास में ताज़ा एलोवेरा है तो वो भी आप इसमें ले सकते हो। ताज़ा एलोवेरा की जेल ले सकते हैं, ताज़ा एलोवेरा पत्ती से जेल निकाल करके उसमें ले सकते हैं। तो एक चम्मच एलोवेरा जेल डाल दिया है। एलोवेरा जेल हमारे बालों को मिनरल्स देगा, विटामिन देगा और साथ ही साथ ये हमारे बालों को मॉइस्चराइजिंग देगा, बालों की जड़ों को मजबूत बनाएगा, बालों को घना बनाएगा, नए बाल उगेंगे, बालों में, बालों को हर तरीके के इन्फेक्शन से बचाएगा। साथ ही साथ बालों की जो स्कैल्प होता है उसमें आ, ये डेंड्रफ रूसी कुछ भी नहीं होने देगा, अगर है भी तो ये ख़त्म करेगा, नए बाल उगाएगा। तो अब अगली सामग्री इसमें हमें डालना है तेल। तेल हम कौन सा लेंगे? यहाँ पे मैंने लिया है बादाम ऑयल, बादाम का तेल लिया है। आप चाहो तो इसमें नारियल का तेल या तिल का तेल या फिर एरंडी का तेल या फिर आप इसमें आंवला का तेल, कोई सा भी तेल इसमें इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में इसका करेंगे इस्तेमाल। इस्तेमाल इसको हमें कैसे करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। जो ये मैंने तेल इसमें डाला है ये क्या करेगा, हमारे बालों में ये खाद का काम करेगा। खाद का मतलब हमारे बालों को ये विटामिन्स देगा, मिनरल्स देगा। जब सारी चीज़ें हम मिनरल्स विटामिन्स की ले रहे हैं तो हमारे बाल क्यों काले नहीं होंगे? निश्चित रूप से बाल काले होंगे, साथ ही साथ बालों की ग्रोथ भी तेज होगी और अगर गंजेपन की प्रॉब्लम है तो वो भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो आपको बस करना क्या है, इसको लगाना कैसे है, जिस दिन आप अपने बालों को धोने जाएं तो बस बालों को धोने से पहले आप इस लिक्विड को अपने बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में अच्छे से लगा लीजिए, खूब अच्छे से लगाइए और लगा करके पाँच मिनट के लिए मसाज कर दीजिए, ताकि सारा तेल अच्छे से पूरे बालों में, यानी कि तेल और ये जो पानी है लिक्विड है, सारा लिक्विड अच्छे से पूरे बालों में एब्जॉर्ब हो जाए, पूरा स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए, तो ताकि ये अच्छे से काम कर सके, बालों की जड़ों तक जा सके, जिससे कि आपके बाल मजबूत हो सके, घने हो सके, नए बाल उग सके। दोस्तों जब हमारे सेल्स रिपेयर होंगे तो हमारा काम ऑटोमेटिक ही हो जाएगा, ठीक है। ये क्या करेगा, आपके स्कैल्प का ब्लड का संचार तेज करेगा, क्योंकि इसमें हमने लौंग लिया है, अदरक लिया है, तेल लिया है, और इसके बाद इसमें एलोवेरा जेल लिया है। सारी सामग्री डाल करके आपको बस कुछ नहीं करना है, बस मिक्स करके लगा लेना है। और लगाने के बाद में आपको क्या करना है, मसाज करने के बाद में इसको आप दो घंटे के लिए छोड़ दीजिए। आप चाहें तो इसे रात भर भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अदरवाइज़ आप इसे दो घंटे टाइम ज़रूर देना। और उसके बाद में आपको क्या करना है, किसी भी माइल्ड शैम्पू से आप अपने बालों को साफ़ कर लेना। इतना कर लेना दोस्तों, आप देखना कुछ दिन के प्रयोग से आपके जो बाल हैं काले घने लंबे सिल्की शाइनी हो जाएंगे, बालों की ग्रोथ तेज हो जाएगी। आप खुद ही देखना, आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके बाल काले घने लंबे हो जाएंगे। बस आप इसका इस्तेमाल बालों के धोने से पहले कर लेना, यानी कि हफ्ते में दो बार इसको ज़रूर इस्तेमाल करें अपने बालों में। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।